इस बेटा डिफ्रेंशेशन एंग लेक्टर नमबर 7 तोडेए वी आपको डिफ्रेंशेशन आफ टाइप F एक्स की पावर बेटा G आपको यह वाले किटेगरी करवाने जराओ बिफोर स्टार्टिंग इस टोपिक दो बातें जो हम आपको बेटा क्लियर करने नमबर एक पहली बात आपके पास यह है अगर आपके पास Y इक्वल है X की पावर N के तो आपने पढ़ा DY अपोन DX is equal to N into X की पावर N minus 1 the very basic rule of differentiation और पॉइंट नमबर दो यह विटा कि यदि Y आपके पास इक्वल हो N की पावर X के now DY upon DX is equal to N raise to power X and log of N at base E ठीक है आप इसको compare कर सकता है गटा A power X के साथ याद होगा A की power X का differentiation होता है A की power X into log of A base E तो देखिए होता क्या है generally यदि हमारे पास base में variable हो बेटा और power में constant हो तो तो हम इसको बोलते power function फिर तो power आ गया के power X reduce कर देते हैं रूल लगेगा और यदि आपके पास base में constant है जैसे आपका constant है और X आपका variable है यदि power में variable होगा बेटा तो वो चला जाएगा आपका exponential के differentiation के अंदर ठीक है अब एक तेसली condition पे मैं बात करता हूँ देखो point no.3 जो आता हो आता है यह अगर आपके पास y is equal to x की power x हो ठीक है सबसे आसा है और सबसे बढ़िया example के बहुत काम आता है y is equal to x की power x की अब देखिए यहाँ दो phase बनते हैं क्या होता है student a इसको ऐसे date करता गिटा वो जब dy upon bx निकालता है तो उसको यह लगता है ऐसा x into x की power x minus 1 पर उसने क्या किया देखो x की power जो भी थी power आगे लिया power एक कम कर दिया और जो student आपका b है second student कोई भी हमने जरनली मान लिया कि b है उसनी इसको मेंने differentiate किया dy upon dx और उस दिखिए दोनों बच्वों की जो thinking approach है अगर मैं उसको परताव करो तो b ने क्या सुचा बेटा है b ने यह सूचा कि जो x की power x है क्यों ना इसको compare किया जाए a की power x के साथ ठीक है x की power x तो ने किसे compare किया a की power x से अब a की power x का differentiation क्या होता था a की power x इंट लोग है तो उसने यही किया इन दोनों को compare करके इसको इस प्रकार differentiate लिया लेकिन उसका यह comparison में ही wrong है क्यों क्यों क्योंकि यहां पर a की condition क्या होती थी a आपके पास मेटा constant होता था यह आपके पास क्या था constant generally इसको positive constant लेते हैं और even के even नहीं होता बट यहां जो बेस आपका है वो constant नहीं है that x1 का comparison ही गलत है और strength a ने क्या सोचा देखो strength a में इसको यह सोचा उसने x की power x को compare किया बेटा x के power n के साथ तभी तो उसने किया n आगे x की power n-1 तो उसने n की तुर्णा किस से करी x से यह भी गलत है क्योंकि यह तो आपका constant होता था जोंकि आपका यह क्या है variable तो x की power x को आप ना तो x की power n की तरह differentiate कर सकते है और ना ही यह की power x की तरह differentiate करते है देन क्योंकि तो सेने राइस कि फिर x की power x differentiate कैसे होगा and that is our today's article फिटा when fx raise to 10x यानि कि in the base there is a variable and in the power there is also variable so in this way it becomes very interesting for the students to know that how can they differentiate the function when it contains variable in base as well as in power तो बेटा यहां आपका में डाउन की तरह जो है दूर कर देता हो ना कि y is equal to x की power x हो तो इसका हम differentiation कैसे करेंगा देखिए होता है क्या है ऐसी questions को solve करने के लिए जब आपका base में और power में दोनों जगह क्या हो बेटा variable then you have to take log on both sides you have to take log on both sides log of y is equal to log of x raise to power x हमेशा आपको ध्यान दटने में बेटाइए जब भी दोनों जगह variable होगा you have to take log on both sides that is why it is known as log of differentiation तो अब इसके बाद आप इसको मेंटा differentiate करतो differentiate with respect to x इस equation का अपका x के respect differentiate करेंगे तो log y का हो जाएगा 1 upon y और y का हो जाएगा dy upon dx ठीक है और इसको आप लिख सकते हो x आगे और साथ में क्या जाएगा log x जो कि x की पावर में को यह तो आगया जाएगा और इसको differentiate करेंगा u into v rule से तो x का differentiation तो अपके पास 1 और log x है as it is plus में x as it is log x का होगा 1 upon x राइट है यह पेटा इसका differentiation हुआ मुझे calculate क्या करना है dy upon dx तो dy upon dx क्या है मेरे पास y multiplied है और यह इससे cancel हो जाएगा so one plus log of x ठीक है अब कुछ बच्चों को लगा कि x x कैसे cancel हुआ वो बेटा understood है कि log के अंदर तो चीच पढ़िए वो positive है 0 से बढ़िए कि 0 भी नहीं है वो तो यहां से आप ठीका दिखा dy upon dx आपके पास क्या है finally y के value क्या थी starting में x की power x एंड में क्या है one plus log x इसको बिटा है as in derivative formula यादि कर लो क्योंकि x की power x का differentiation आप many times use करोगे और यहां की बहुत help करेगा बहुत जड़ा help करेगा further चीज़ों को solve करने में ठीक है next एक और example देता हो जैसे y परबर दे दिया sin x की power x तो same you have to take log on both sides c log y हो जाएगा में यहां से x आगया दे आएगा और log हो जाएगा इसका sin x का now differentiate with respect to x differentiate with respect to x you will get 1 upon y and dy upon dx on this side and on that side you have to use the u into v rule तो x का 1 पेटा और log of sin x as it is ठीक है पलस अब x as it is और log sin x का क्या होगा 1 upon sin x और sin x का क्या होगा cos x so finally आपका जो dy upon dx है वो क्या है या y multiply में चला जाएगा और यह होगा आपके पास x 4 x प्लस में क्या पड़ा है log of sin x और dy upon dx आपके पास क्या होगा पेटा y के पेले वापिस क्या रख सकता हूं मैं sin x all raised to power x multiply में आपका क्या है x 4 x plus log of sin x ठीक है यह आपका dy upon dx चुगा तो यह दो एक्जाप्टर आपको में दिये हैं और most exercise बेटा ऐसी होने वाली है अभी मैं इस chapter में जो लक्षा जहां भी mistake करता है उस point पे काम करता हूं जर्रली बच्चा क्या रखती करता है जैसे मालों मांको यह आपके देनों y is equal to a plus b देखा है मालों एक बच्चा करता है कि log of y is equal to log of a plus log of a this is log क्यों क्योंकि log beta plus क्यों पर और minus per distribute नहीं होता तो यही इस point में दार लगना है कि इस question में जैसे question आए इसको आप ऐसे प्रोशेट नहीं करेंगे कि log y is equal to log of this plus log of that no log distribute नहीं हो सकता तो आपको करना क्या इस question में y is equal to मालों इस function को अपने u मालने जा और इस function को आपने क्या मालने बेटा v अब आपको dy upon dx करेंगे क्या में आपको du upon dx पलस में db upon dx इसको मालों एक equation और अगर तीन होते तो उसको डार क्यों कुछ और माल लेती है अब आपको चाहिए dy upon dx निकाल लेगे नहीं है आपको केवल du upon dx और db upon dx लिए पैटा अब देखो u में किसको मालना x की पावर x को और v में किसको मालना पैटा sin x की पावर x क तो du upon dx अगेन आपका इस में करोगे बाट साइट लोग का प्रोस्स लगाओ की लेकिन यह जर्ट मैं आपको याद रहने के लिए का था तो x की पावर x का होता है x की पावर x into 1 plus log x यह दूसीत ही मिलेगा और sin x की पावर x दिर्कों इस लिट्रिस में सोल किया है यहां यहा कोपी करता हम मेरे पास बें के कुंदी एक्स कितना जाएगा जैला सोच यह साइन एक्स लिपावर x बाहर मेल्टिप्लाइग और प्रेक्ट केंदर हो जाएगा आपका x कोट एक्स ठीक है प्लस में log of sin x तो क्या करना क्या है यह वैल्यू और यह वैल्यू पैटाइ दोन मे यह वैल्यू उट है कि एक्वेशन वान में सब्स्च्टूत कर दो यू विल्यू गेट दे वैल्यू ओ दीवाई अपॉन दीक्स बाग्या पर साइन में पे प्रेक्टिस कर दो है इसकी